केंद्रे मंत्री वा हमीर पोर्ट संसदेद शेत्र से संसद अनुराक ठाकुर ने शुक्रवार दोपैर को उना से इंदौर के लिए रेल सेवा विस्तार के तहत हरी जंडी देखा कर ट्रेन को रवाना किया केंद्रे मंत्री ने कहा कि उना से नई रेल सेवा की शिरुवात हुई है यह ट्रेन ब्रिंदावन आगरा और गवालियर से होते हुए इन दौर पहुंचेगी श्रधालू ब्रिंदावन के साथ महाकाल मंदिर उजयन जाकर दर्शन कर पाएंगे यह श्रधालूं के लिए एक प्रयास जारी है इसके लिए रेलवे लाइन की शम्ता में बड़ोत्री पर कारे किये जा रहे हैं केंद्रे मंत्री ने कहा कि उना रेलवे स्टेशन में ओवर प्रिच को भी लोगों की सेवा के लिए खुल दिया है अब लोगों को एक प्लेटफॉर्म से दूसरे तक पहु कुड़े में फेक देती हैं उन्होंने कहा कि हिमाचल में महिलाओं को 1500 रुपए दिये नहीं गए तो पूरे देश की महिलाओं को कॉंग्रेस कहां से यह राशी देगी इसके बीच में एक नई रेल सेवा की शुरुआत हुई है उन्होंना से लेकर इंदौर तक किये ट्रेन उन्होंना से जब चलेगी तो आगरा भी जाएगी व्रिंदावन मतरा भी जाएगी गवालियर महाकाल लोक और फिर जो हमारे उज्जैन में है और फिर इंदौर तक क करता हूं लंबे समय से हमारे क्षेत्र की मांग थी जब मैंने मांग रखी हर्दवार के लिए और महाकाल लोक और विंदावन मतरा के लिए मात्र दस दिनों के अंदर ये दोनों टेनों की मंजूरी करना ये अपने आप में दिखाता है मोती जी का हिमाचल प्रेम यह हमारी एक बड़ी उपलब्ती है और इसके साथ साथ हमने दौलतपुर चौंग के लिए एक वाशिंग लाइन भी मंजूर करवा दी जो क्रोड और लगबग 40-40 क्रोड प्या खर्च होगा वाशिंग की सुविदा होगी जितनी ट्रेने हमारी पहले रुख जाती थी भविश्य मे अब हम उनको वाल आएंगे भी सफाई भी कराएंगे यानि के भविश्य में और ट्रेनों का हिमाचल से चलने का रास्ता खुल गया है हमने अपने रेलवे ट्रैक इनको भी लंबा करने के लिए ताकि 16 भोगी की जो ट्रेन आती उसकी बजाए 22 भोगी की कैसे आए उस पे भी हम काम कर रहे हैं और हमारा जो दूसरा प्लाटवॉम है उसको फूट ओवर ब्रिज के साथ जोडने के लिए हमने वह भी काम पूरा करवा दिया है हमारी इसकी बहुत बढ़ी सुविदा उत्तर रेलवे के माध्यम से यहां पर मिली है और साथ ही साथ अम बिंदौरा र कर दो पूले है